अस्सलाम दोस्तों, आईसीसी हर बुध को जारी करता है रैंकिंग और इस बार ख़ास है टेस्ट रैंकिंग क्योंकि हर टीमें टेस्ट खेल रही हैं। वनडे की, टी ट्वेंटी की भी जारी की है, मगर चूँकि टेस्ट चल रहा है तो उसके ऊपर बात होनी चाहिए। और दो चीज़ों के ऊपर भारतीय खिलाड़ियों का ही आपसी में मुकाबला है। एक आप बॉलिंग, टेस्ट बॉलिंग के अंदर रैंकिंग का देख लें या ऑलराउंडर में देख लें, लेकिन दोनों में मुकाबलों में एक नाम है, वो है ravichandranashwin। और दूसरी ख़ास बात कि आप सब जानते हैं कि जब इंग्लैंड के खिलाफ इंडिया सीरीज़ खेला था फेब, रवा साल फेब की ही बात है, तो वो वाहिद बॉलर बने थे या पहले बॉलर बने थे जसप्रीत बुमराह, जो इंडियन फास्ट बॉलर हैं और Icc ranking में नंबर वन पोजीशन उन्होंने हासिल की थी। इससे पहले कपिल देव थे जो नंबर टू पे रहे हैं और जहीर खान नंबर थ्री पे रहे हैं। ये, ये मैक्सिमम था इंडियन फास्ट बॉलर के अचीवमेंट में। और अब फिर बुमराह जो हैं वो नंबर टू पर हैं, ravichandranashwin जो हैं वो नंबर वन के ऊपर हैं। और सेम कंपटीशन चल रहा है अश्विन का जडेजा के साथ। ऑलराउंडर कंपटीशन में आप देखें तो जडेजा नंबर वन के ऊपर हैं और अश्विन नंबर टू के ऊपर हैं। मगर फास्ट बॉलिंग में पाकिस्तानी सिर्फ एक बॉलर है जो टॉप टेन में है, वो है शाहीन शाह अफरीदी, जो कि दसवें नंबर के ऊपर आते हैं। मगर उस बीच में जो बॉलर गुजर जाते हैं आप देख लीजिए, दो तो, मतलब आ, दो तीन भारतीय बॉलर आते हैं एक्चुअल में आईसीसी टॉप टेन रैंकिंग में, आ, क्योंकि जडेजा जो हैं वो छठे नंबर के ऊपर हैं। उसके अलावा देख लीजिए फर्स्ट नंबर पे अश्विन है, नंबर टू पे जसप्रीत बुमराह है, नंबर थ्री पे जॉश हेजलवुड है, नंबर चार पर पैट कमिंस हैं, नंबर पाँच पे रबादा हैं, नंबर छः पे जडेजा हैं, नंबर सात पे नाथन लॉयन हैं। ऑस्ट्रेलिया के तीन आते हैं, एक्चुअल में चार आते हैं, सॉरी तीन आते हैं। <clears throat> Prabhat Jayasuriya हैं, काइल जेमिसन हैं नौवें नौवें नंबर के ऊपर, और शाहीन शाह अफरीदी जो हैं वो दसवें नंबर पे आते हैं। जबकि ऑलराउंडर में ऑफकोर्स पाकिस्तान का पास ऑलराउंडर है नहीं और टेस्ट के अंदर मतलब बिल्कुल ही नहीं है। वो वाइट बॉल में हैं बट उनकी भी रैंकिंग कुछ खास नहीं है, बट टेस्ट में तो बिल्कुल ही नहीं है। नंबर वन पे जडेजा हैं टेस्ट ऑलराउंडर की अगर बात करें तो, नंबर टू पे अश्विन है, नंबर थ्री पे शाकिब अल हसन हैं, जो रूट हैं, जैसन होल्डर हैं, यानी वेस्ट इंडीज़ के भी हैं जिनकी टीम बुरी तरह से खेल रही है, उनके ऑलराउंडर भी हैं पाँचवें नंबर पर। और अक्षर पटेल छठे नंबर पर हैं, सातवें पे मेहदी हसन मिराज हैं, आठवें पे बेन स्टोक्स हैं, नाइन्थ पे Pat Cummins as a allrounder हैं और टेंथ पे क्रिस वॉक्स हैं। और आप अंदाज़ा कर लें कि हमारे, इसका मतलब ये हुआ कि हमारी टेल में जो बैटिंग करने आते हैं तब भी वो एज ए बैटर कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं। यही वजह है कि मतलब देखें पैट कमिंस का है, क्रिस वॉक्स का है, गच्चे पैट कमिंस अच्छी खासी बैटिंग कर लेते हैं, बट पाकिस्तान के भी एक दो बॉलर हैं जो थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं मगर उनका रैंकिंग में नहीं है। और बैटिंग में आप सबको मालूम है कि जो रूट राज कर रहे हैं, केन विलियमसन दूसरे नंबर पर हैं, डैरल मिचेल तीसरे पे हैं, स्टीव स्मिथ चौथे पे हैं। तो दो लगातार न्यूजीलैंड के आते हैं, फिर ऑस्ट्रेलिया के आते हैं, फिर लगातार दो भारत के आते हैं। जायसवाल है, ऋषभ पंत हैं। ऋषभ पंत का टॉप टेन के अंदर आ गए हैं। देखें, दो बरस के बाद वो खेले हैं टॉप टेन के अंदर, एक मैच में सौ करके वो आ गए हैं। तो ये समझनी है कि इनकी रैंकिंग का सिस्टम बेसिकली कैसा होता है। ऐसा भी है कि बाज़ औक़ात आप नहीं खेल रहे होते तब भी आप रैंकिंग में रहते हैं। आपको अगर याद हो, सईद अजमल जब रिपोर्ट हुए, बैन हो गया, तो काफ़ी अर्से तक वो नंबर वन बॉलर के रैंकिंग में रहे थे। उसकी वजह ये होती है कि जब से आप खेलना शुरू करते हैं तब से आईसीसी के रैंकिंग सिस्टम के अंदर आपका जो सॉफ्टवेयर है उसके अंदर आपका नाम आ जाता है और उसके मुताबिक आपका सिलसिला चलता रहता है। अब वो दो बरस नहीं खेले, एक मैच के अंदर परफॉर्म किया और वो फिर आ चुके हैं नंबर सिक्स पे ऋषभ पंत। सेवन्थ पर हैं उस्मान ख्वाजा और टॉप टेन बैटर में एक ही बल्लेबाज पाकिस्तान के हैं, वो है मोहम्मद रिजवान। मानस लबुशैन जो हैं वो नाइन्थ पर हैं, टेंथ पर रोहित शर्मा हैं, ग्यारह पे बाबर आजम और बारह पे विराट कोहली हैं। दोस्तों, ये Icc ranking है जो हर बुध को जारी होती है। जाहिर है एक दो पॉइंट ऊपर नीचे रहकर, जैसे मैंने बोला इसी साल में बुमराह, साल के आगाज़ में बुमराह नंबर वन फास्ट बॉलर थे और मतलब Icc ranking में नंबर वन थे और इंडिया के पहले बॉलर हैं जो नंबर वन पे आए, फास्ट बॉलर्स की बात कर रहा हूँ। फिर अश्विन ने अच्छा परफॉर्म किया तो वो आ गया, अश्विन ऑलराउंडर की फहरिस्त में भी टॉप टेन के अंदर है, एक्चुअली में सेकंड नंबर पर हैं, जडेजा फर्स्ट नंबर पर हैं। तो कुल मिला के रैंकिंग के ऊपर फिल वक्त भारत का कब्जा है। और आप ओवरऑल भी देखें तो, अगर आप ओवरऑल भी देखें तब भी आप इसे कह सकते हैं कि मतलब टीम वाइज भी देखें तब भी भारत का अच्छा खासा इसके ऊपर कब्जा है। और दोस्तों एक चीज़ खास है कि आपने अक्सर सुना होगा कि यार रैंकिंग शैंकिंग को हम इतना मानते नहीं हैं, और ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं भी कोई बहुत ज़्यादा वेटेज नहीं देता, मगर टेस्ट को इसलिए देनी पड़ती है कि टेस्ट के अंदर हर टीम अपना डब्ल्यू की वजह से हर टीम अपने मेन टीम खिलाड़ी खिलाते हैं, तो इसलिए यानी कोई और नहीं भी खेल रहा बट टेस्ट खेलते हैं। जैसे आप ऑस्ट्रेलिया की वाइट बॉल टीम उठा के देख लें, उनके मेन प्लेयर्स नहीं खेल रहे, मगर इंडिया के खिलाफ टेस्ट वो ज़रूर खेलेंगे। Same Jasprit Bumrah ODI series, white ball series miss कर देते हैं, मगर टेस्ट वो ज़रूर खेलते हैं। अब एग्जाम्पल ले लें, जसप्रीत बुमराह नंबर टू पर हैं Icc test ranking के ऊपर, मगर आठवें नंबर पर ओडीआई में हैं और बाईसवें नंबर पर टी ट्वेंटी में। अब देखिए वर्ल्ड कप में सबसे बेस्ट बॉलर वही थे, वाइट बॉल में भी वैसे तो ओवरऑल सबसे बेस्ट बॉलर वही लग रहे हैं, पैट कमिंस, ये बुमराह वगैरह, मगर रैंकिंग में देखें तो बाईसवें नंबर पर आते हैं वो। बुमराह की बात करूँ ओडीआई में, तो ये डिफरेंस है कि आप नहीं खेल रहे या खेल रहे हैं तो उसका, इसलिए टेस्ट की रैंकिंग को मैटर किया जाता है बहुत ज़्यादा, ओडीआई और टी ट्वेंटी को इतना ज़्यादा मैटर किया नहीं जाता, क्योंकि फुल स्ट्रेंथ सिर्फ बड़े इवेंट्स में खेलती है, जैसे चैंपियंस ट्रॉफी, वर्ल्ड कप हुआ या एशिया कप, अगर एशिया की सतह पर आप देखते हैं। इस पर दोस्तों आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मेरी तरफ से इतनी ही इजाज़त दीजिए।